Hello everyone, kem Cho? I hope you all are doing absolutely great. But यार कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको अभी तक आइडिया नहीं आया होगा कि भाई canada जाना तो है पर course कौन सा ले। अब देखो यहाँ पे एक सीधी सलाह दूं, course ऐसा लो जिसके अंदर आपका इंटरेस्ट हो, जिसके अंदर आपको रुचि हो, आपको पसंद हो वो काम करना। अदरवाइज आप कोई भी course लेकर के आ जाओगे यहाँ पे, मुझे पता है लोग अपनी फील्ड जॉब तो ढूंढने की तो बात ही दूर करो भाई, वो लोग अपने वॉलमार्ट या फिर ऐसे सप्लाई चेन में काम करते हैं ना जिसमें पाँच साल तक उनकी ग्रोथ नहीं होती। तो मेहरबानी करो course ऐसा लेकर के आओ जिसके अंदर आपको इंटरेस्ट हो, तभी जाकर के कुछ दस और ज्यादा अपॉर्चुनिटीज खुलेगी और आप खुद अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कर पाओगे। बट यार जिन लोगों को अपना इंटरेस्ट फाइंड करने में बहुत प्रॉब्लम आ रही है या फिर नहीं पता चल रहा है कि कौन से कोर्सेज बहुत अच्छे हैं, तो यहाँ पे अगर मैं एक सिंपल एग्जांपल दूं, ओंटारियो के चौबीस कॉलेज है, उसके अंदर तेईस अलग अलग यूनिवर्सिटीज है और चार सौ से ज्यादा कॉलेज है, तो उनके पांच हजार course है, उसमें से आप कौन सा course सिलेक्ट करोगे? नहीं आइडिया आ रहा है ना। तो यहाँ पर मैं पांच ऐसे course लाया हूँ जिसके अंदर आप साइंस से हो, कॉमर्स से हो, आर्ट्स से हो, डिप्लोमा कोई भी किया हो या फिर इवन आफ्टर ट्वेल्थ आप canada आ रहे हो, आपके लिए इन सभी पांच course के अंदर कहीं ना कहीं आपके लिए जगह है और बहुत ज़्यादा अच्छी हाई पेइंग जॉब भी मिल सकती है। सबसे पहले course की बात करें तो वो है सप्लाई चेन, जिसके लिए आपका कॉमर्स या फिर ट्वेल्थ के बाद का भी बैकग्राउंड चलेगा, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा नीड नहीं होती स्पेसिफिकली। इनका वीज़ा सक्सेस रेशियो भी बहुत अच्छा है। इनकी फीस की अगर हम बात करें तो six thousand to seven thousand vary करती है, कॉलेज कौन से आप डिसाइड करते हो उसके ऊपर। ऑलमोस्ट सभी कॉलेज ना ये course तो आपको अलाउ करेगी ही करेगी, तो कोई प्रोविंस के ऊपर या फिर कोई अलग जगह आपको जाना है कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर। इनकी साढ़े तीन लाख जॉब अपॉर्चुनिटीज खुलने वाले इन कमिंग फाइव इयर्स, और इनकी बेस सैलरी भी अगर हम ले, जहां पर आपका ठीक ठाक एक्सपीरियंस हो जाता है, तो एटी थ्री थाउजेंड डॉलर्स, भाई पचास लाख रुपए से भी ज्यादा ये पैसे होते हैं इंडिया के अंदर। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज है कॉमर्स वालों के लिए स्पेसिफिकली मैं बता रहा हूँ। अगर दूसरे यहाँ पे हम बात करें वो है नर्सिंग के अराउंड, मतलब कि अगर आपकी मेडिकल बैकग्राउंड है, आपने साइंस लिया है उसके अंदर स्पेसिफिकली बायोलॉजी है आपका, और अगर आपका कोई का कोई ऐसा course है जहां पर आपका नर्सिंग से रिलेटेड या फिर मेडिकल से रिलेटेड है, तो आप ये course कर सकते हो। ये course थोड़ा सा कॉस्टली है पर इसके बाद पे ऑफ भी आपको मिलेगा। अराउंड फोर ईयर का होता है और कुछ कॉलेजेस के अंदर आपको टू ईयर का भी ये मिल जाएगा। जहां पर अगर इनकी डिमांड की बात करें तो भाई बहुत अच्छी है हर एक प्रोविंस में। इसमें कोई प्रोविंस वाइज नहीं कि यहाँ पे है तो वैनकूवर में नहीं है या फिर ओंटारियो के अंदर कम है, सभी जगह पे इसकी डिमांड है राइट now, और आने वाले सालों के अंदर तो और ज़्यादा बढ़ने वाली है। इनके फीस स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो फीस स्ट्रक्चर होता है थोड़ा सा costly, which is around ten to eleven thousand dollars per semester, जो कि काफ़ी ज़्यादा हाई है अगर हम कंपेयर करें दूसरे कोर्सेज से। तो डिपेंड करना है आपके ऊपर कि यार आपको इसके अंदर इंटरेस्ट है, आपको इस पे जाना है तो यार बहुत अच्छी है कि यहाँ पे डिमांड जनरेट कर रही है ये चीज़। और इनकी सैलरी की बात करें तो वो वेरी करती है फोर्टी थाउजेंड से लेकर के वन लाख डॉलर तक। तो भाई पैसे इसके अंदर भी बहुत अच्छे हैं। बेस सैलरी थोड़ी सी कम लगेगी पर अगर आपका एक्सपीरियंस हो गया ना तो भाई बहुत अच्छा है इसमें। तीसरे course की बात करने से पहले एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपको यहाँ पे कुछ नॉलेजेबल चीज़ें मिल रही है, कुछ रिसर्च बेस्ड वैल्यू यहाँ पे प्रोवाइड हो रही है, मेक श्योर करो like this video and subscribe this channel, ताकि मुझे भी थोड़ी मोटिवेशन मिले कि मैं इस तरह के रिसर्च बेस्ड कंटेंट आपके लिए लेता रहूंगा।
तीसरी जो course है वो है computer science and information technology. Yes, I T वालों के लिए यहाँ पे course है, जो कि साइंस फील्ड से जो भी बिलोंग कर रहे हो, जो भी मैथ्स वाले बच्चे हैं ना, वो इसके अंदर जा सकते हो। और इवन आफ्टर ट्वेल्थ भी आप जा सकते हो। बस चीज ये है कि आपको Java, C plus plus and जो भी अलग कोडिंग वाली चीजें होती है ना, वो थोड़ी आपको सीखनी पड़ेगी। मैं कहता हूँ तीन या छह महीने का course कर लो आईएल्स के साथ साथ, तो ये भी हो जाएगा और वो भी हो जाएगा। एक बहुत हाई डिमांडिंग स्ट्रीम है इन कमिंग फ्यूचर। अभी इसके फीस की बात करें तो वो होते हैं सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेकर के एट थाउजेंड डॉलर तक आपकी फीस रहेगी पर सेमेस्टर, जहां पर आपके दो साल मैक्स टू मैक्स हो गए, इससे ज्यादा तो नहीं होते। मास्टर करोगे तो एक साल के अंदर ही खत्म हो जाएगा। इनके अंदर जो आपको सीखने को मिलेगा ना, अगर आप मोबाइल कंप्यूटिंग लेते हो तो आपको एंड्रॉइड, आई ओ एस वगैरह आप सीखोगे, Java, C plus plus, dot net, Python तरह की बहुत ज्यादा चीजें यहाँ पे आपको मिलेगी देखने को, आप सीखोगे सारी स्किल्स। और इनकी सैलरी की अगर हम रेंज की बात करें तो इसकी बेस सैलरी पे अगर देखने जाए तो वो होती है थर्टी फोर थाउजेंड से स्टार्ट। मतलब भाई स्टार्टिंग से आपको पैसे मिलना शुरू हो जाएंगे। और अगर आप थोड़ा सा भी एक्सपीरियंस और आप थोड़ा सा भी एक्सपीरियंस बिल्डअप कर लेते हो तो which is around one lakh dollar, more than that, सिर्फ उतने नहीं है। तो I T वाले हो या फिर आपका इंटरेस्ट भी है ना, मेक श्योर करो कि आपका इंटरेस्ट अगर ना भी हो ना तो ये भी चीज ले लो, पैसे तो बन ही जाएंगे लास्ट के अंदर, बट ट्राई करो अगर आपका इंटरेस्ट है तो ही लो। फोर्थ जो यहाँ पे course आता है वो है tourism and hospitality management. Yes, यहाँ पे ना canada एक ऐसा देश है जहाँ पर काफी लोग बाहर से यहाँ पे आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर टूरिज्म वगैरह हो गया, जब भी विजिटर्स है वो यहाँ पे बहुत ज्यादा रहते हैं। होटल्स की अगर बात करें तो बहुत ज्यादा यहाँ पे चीजें एक्सपेंड करने वाले इन कमिंग फ्यूचर, और अभी इमिग्रेंट्स वगैरह भी यहाँ पे बहुत ज्यादा आ रहे हैं, तो इसकी डिमांड फ्यूचर में ऑलवेज बढ़ने वाली है। दूसरी चीज यहाँ पे ये है, इनका course जो है ना वो थोड़ा सा इजी होता है, जहाँ पर प्रैक्टिकल और आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट में ऊपर ज्यादा वो चीजें वेरी करती है, आपको ज्यादा बर्डन नहीं होगा कि भाई असाइनमेंट करना है, वो करना है, ये करना है। बहुत एक ईजी course है करने के लिए। इनका course भी बहुत छोटा, ऑलमोस्ट एट मंथ तो टू इयर्स का होता है। अगर आप कोई छोटा course लोगे तो आपका आठ महीने में तो खत्म हो जाएगा, मैक्स टू मैक्स दो सेमेस्टर आएंगे उसके अंदर। और उनका जो फीस स्ट्रक्चर है वो अराउंड वेरी करता है eight thousand to eight thousand five hundred dollars per semester. अब वो कौन सी कॉलेज में आप लेते हो वो आप पे डिपेंड करता है। इनकी अगर बेस सैलरी की भी बात करें ना भाई तो बहुत ज्यादा है, वो स्टार्ट होती है फिफ्टी वन थाउजेंड डॉलर से लेकर के one lakh twenty four thousand dollar. भाई बहुत पैसे होते हैं ये हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म इंडस्ट्री के अंदर। तो स्कोप बहुत ज्यादा है, पर सामने आपकी कंपटीशन भी होगी, यहाँ के लोग ऑलरेडी इमिग्रेंट्स जो आ रहे हैं उनसे आपको कम्पीट करना पड़ेगा। बट वही चीज़ है कि यार अब जब तक आप ट्राई नहीं करोगे तब तक आपको खुद को पता नहीं चलने वाला। इस course की मेन चीज़ ये है कि यहाँ पे ना कोई भी जॉब जा सकते हैं, साइंस हो, आपका बायोलॉजी हो, आपका कोई आर्ट्स से बैकग्राउंड हो, या फिर इवन आफ्टर ट्वेल्थ आप जहाँ पे जा सकते हो, इसके कोई स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट नहीं है। और मेन चीज़ वीज़ा सक्सेस रेशियो इसका बहुत ज़्यादा है, तो भाई आपके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज है। अगर आपको स्टिल फिगर आउट नहीं और आपको जाना ही है canada, तो आपके लिए बहुत एक अच्छा डिसीजन रहेगा टू बी ऑनेस्ट।
फिफ्थ course की अगर हम बात करें तो वो होता है मार्केटिंग एंड बिजनेस मैनेजमेंट। अब देखो यार, canada में आने वाले more than seventy five percent student जो होते हैं ना वो बिजनेस लेकर के आते हैं, क्योंकि यहाँ पे बिजनेस की डिमांड बहुत ज़्यादा है। अगर यहाँ के बैंक के स्ट्रक्चर की बात करें, यहाँ पे छोटे रिटेलर्स हो गए, जो भी स्टोर्स हो गए, जो भी मॉल्स हो गए, सभी जगह पे इनको नीड है। तो ये एक ऐसा course है ना जिसकी demand not even in future, आज से बीस पच्चीस साल तक भी इसकी डिमांड कम नहीं होगी, जस्ट because of कि यहाँ पे डेवलपिंग अभी हो रहा है, तो इसकी जरूरत है ही। अगर इसके course की बात करने जाए तो वो होता है max to max two years, जिसके अंदर आपके fifteen to twenty thousand dollars रहेगी, तो सेवन थाउजेंड टू एट हंड्रेड आपके पर सेमेस्टर आ गई। अब यहाँ पे डिपेंड ये करता है कि आप कौन सी कॉलेज लेते हो, क्योंकि कॉलेजेस के अंदर ना अलग अलग चीज़ें सिखाई जाती है आपको, कहीं पे कुछ एडवांस होगा, कहीं पे कुछ कम चीज़ें होगी। तो ट्राई करो कि अच्छी कॉलेज इस course के अंदर आपको मिल पाए अगर आपका इंटरेस्ट इसके अंदर है तो। और इनकी बेस सैलरी की बात करें ना भाई, बहुत ज़्यादा है इसकी बेस सैलरी। अब तक जितनी भी हमने बात की ना, इससे भी ज़्यादा इनकी बेस सैलरी स्टार्ट होती है एटी फाइव थाउजेंड डॉलर से लेकर के one lakh forty six thousand dollar. मतलब भाई जिसके अंदर अगर एक I T का बंदा थोड़े एडवांस लेवल में है ना, उतनी तो इनको स्टार्टिंग में ही मिल जाती है। तो भाई एक चीज़ तो है, अगर आपका कॉमर्स बैकग्राउंड है और even you are interested after twelfth कि भाई मुझे बिजनेस में जाना है, तो ये स्ट्रीम बहुत अच्छी है, मार्केटिंग एंड बिजनेस मैनेजमेंट। आपको कहीं पे भी ऐसा नहीं लगेगा कि भाई बोर हो रहे हो या फिर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है। इजी वे ऑफ आउट है यहाँ पे आने का और काम करने का और हाई पेइंग जॉब्स भी लेने का। तो I hope कि यहाँ पे एक बेसिक स्ट्रक्चर आपको पता चला होगा कि किसकी कितनी सैलरी है, कौन सी स्ट्रीम यहाँ पे डिमांड में है, किस तरह की जॉब जो है वो फ्यूचर में बढ़ने वाली है। But if you are still figuring out, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में कहा कि सिर्फ ओंटारियो की बात करें ना तो टोटल कॉलेज मिला करके आपको पांच हजार course ऑफर करते हैं। आप कौन सा सिलेक्ट करोगे, उसी चीज के ऊपर मैं एक ऐसी वेबसाइट लेकर के आ रहा हूं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसके अंदर आपको सिर्फ अपना इंटरेस्ट डालना है, वो आपके लिए कोर्सेज खुद लेकर के आएगा और सभी अलग अलग कॉलेजेस के अंदर रिसर्च करने के बाद आप खुद से एप्लीकेशन करोगे with no need of agents. तो भाई एजेंट से भी बच जाओगे और आपको अपने इंटरेस्ट का course और कॉलेज भी मिल जाएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए wish you very best of luck and thank you so much for watching this video. Keep hustling, let's grow together. आओ जो।